बेगूसराय जिले में बेखौफ अपराधियों ने घर में सो रहे एक दिव्यांग व्यक्ति की गोली मारकर हत्या कर दी। इस घटना के बाद इलाके में सनसनी फैली हुई है। घटना फुलवरिया थाना क्षेत्र के बारो गांव का है। बताया जा रहा है कि मृतक के भतीजे की 26 अप्रैल को शादी थी। फिलहाल घटना की सूचना पाकर पुलिस मौके पर पहुंची और मामले की तफ्तीश कर रही है। मधुबनी जिले के बेनीपट्टी के जिले में जेल में एक इलाज के अभाव में एक कैदी की मौत हो गई। आरोप यह भी लगाया जा रहा है कि जेल प्रशासन की तरफ से जेल में बंद कैदी का इलाज समय पर नहीं करवाया गया, जिसके कारण कैदी ने अपना दम तोड़ दिया। वहीं मृत कैदी की पहचान परसौनी गांव के निवासी अब्दुल समी के रूप में की गई है, जो एक लड़की के अपहरण के मामले में जेल में बंद था। सहरसा जिले के बनगांव थाना क्षेत्र के एक गांव के शादी समारोह में हथियार लहराकर डांस करते कुछ युवकों का वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि कैसे कुछ युवक बेखौफ होकर तमंचे पर डिस्को कर रहे हैं। हालांकि nation news वायरल वीडियो की पुष्टि नहीं करता है। कोतवाली थाना क्षेत्र के रसुन चौपा पुलिस पुलिया के पास हुई लूटकांड मामले में जमशेदपुर पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपियों के पास से लूट के इक्कीस हजार पांच सौ रुपए भी बरामद किए गए। आपको बता दें, बीते शनिवार को ओडिशा के दो व्यापारियों से हथियार के बल पर एक लाख सत्तर हजार रुपए की लूट की गई थी, जिसकी सूचना मिलने पर पुलिस ने छापेमारी शुरू की। इस दौरान पुलिस ने घटना में शामिल आठ अपराधियों में से दो को गिरफ्तार कर लिया है, बाकी की तलाश जारी है। बिहार में अपराध का दौर थमने का नाम नहीं ले रहा है। ताजा मामला राजधानी PATNA की है, जहां जक्कनपुर थाना अंतर्गत बस स्टैंड के गेट नंबर एक के पास एक युवक को चाकू से गोदकर मार डाला गया। मृतक युवक बस कंडक्टर बताया जा रहा है। सूचना पर पहुंची पुलिस ने घटना को अंजाम देने वाले दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है, जिससे पूछताछ की जा रही है।